Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. 17 फरवरी 2021 है आज और UPPCS के प्रैक्टिस सेट नंबर 170 से शुरुआत करते हैं। फोकस करेंगे इंडिया और वर्ल्ड ज्योग्राफी के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लेलिस्ट इसकी बना रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। सागौन तथा साल के जो वन हैं निम्नलिखित में से किसके उत्पाद हैं, किस प्रकार के वन हैं ये बताइए। उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय सदाबहार, उष्णकटिबंधीय कंटीले या फिर पर्वतीय वन है। देखिए जो ओक है, ओक हो गया, बुरांस हो गया, ये पर्वतीय वन है। कंटीले वन क्या हो गए? कंटीले वन हो गए कैक्टस हो गया, किक्कर हो गया, ठीक है। सदाबहार रोजवुड हो गया, महोगनी हो गया, आबनूस हो गया। और ये उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती साल हो गया, सागौन हो गया। तो उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन भारत के सर्वाधिक वृहद क्षेत्रफल में पाए जाते हैं। सागौन तथा साल और शीशम उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के उत्पाद हैं या उदाहरण है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, भोजपत्र वृक्ष जो है हिमालय क्षेत्र में पाया जाने वाला वृक्ष है। इस वृक्ष की छाल का प्रयोग प्राचीन काल से ही लिखने हेतु किया जाता रहा है। बताइए बताइए, दोनों के दोनों स्टेटमेंट ये करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो भोजपत्र वृक्ष जो है हिमालय क्षेत्र में पाया जाने वाला एक वृक्ष है। इस वृक्ष के सफ़ेद कागज़ की तरह दिखने वाली छाल का प्रयोग जो है प्राचीन काल से ही लिखने हेतु किया जाता रहा है। निम्नलिखित झीलों में से कौन सी झील असम में स्थित है? हमीरसर, कोलेरू, सला, चपनाला। हमीरसर है गुजरात में, कोलेरू आंध्र प्रदेश में, चपनाला यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा असम की चपनाला झील। तो असम की झीलों में प्रमुख है चंदूबी झील, चपनाला झील और हाफलांग। इंपॉर्टेंट है हाफलांग। निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? और केदारनाथ का प्रसिद्ध मंदिर किस नदी के तट पर है? केदारनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है मंदाकिनी नदी के तट पर और बद्रीनाथ का है अलकनंदा नदी के तट पर। तो बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर जो है वो अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है और केदारनाथ का मंदिर मंदाकिनी नदी के तट पर। भारत के निम्नलिखित भागों में द्रविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? कहाँ पाए जाते हैं द्रविडियन बताइए। उत्तर भारत में तो है नहीं चाहिए। अब बताइए नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ वेस्ट या फिर दक्षिण भारत? उत्तर पूर्वी भारत में भी नहीं है, नॉर्थ ईस्ट में भी नहीं है, उत्तर भारत, इनमें से एक उत्तर आंसर है इसका। उत्तर पश्चिम में भी नहीं है, तो कहाँ है? दक्षिण भारत में। तो द्रविडियन प्रजाति मुख्य रूप से जो है भारत के दक्षिण भाग में संकेंद्रित है। यह द्रविड़ भाषा परिवार से संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारत का एक विशेष राज्य निम्नलिखित विशेषताओं से युक्त है, ये वो विशेषताएं हैं। यह राज्य उसी अक्षांश पर स्थित है जिस पर उत्तरी राजस्थान, ठीक है, इसका लगभग 80% से अधिक क्षेत्र वन आवरण के अंतर्गत आता है। 12% से अधिक वनाच्छादित क्षेत्र इस राज्य में राज्य के रक्षित क्षेत्र नेटवर्क के रूप में है। कौन सा राज्य है ये? क्या ये अरुणाचल है, क्या ये असम है, क्या ये हिमाचल है, क्या ये उत्तराखंड है? देखिए उत्तराखंड का 80% से अधिक तो वन आच्छादित है नहीं, तो इसका सही उत्तर, और ना ही ये उसी अक्षांश से गुजरेगा जिसके उत्तरी राजस्थान से होकर गुजरता है, ठीक है। राजस्थान कहाँ पर अधिक, और हिमाचल भी नहीं हो सकता। अगर आप अक्षांश रेखा खींचोगे सामने तो या तो असम की संभावना होती है या फिर अरुणाचल की होती है। अरुणाचल इसका सही उत्तर है ए। तो 28 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जो है अरुणाचल प्रदेश के मध्य से होकर गुजरती है और राजस्थान के उत्तरी भाग से होकर गुजरती है। अरुणाचल प्रदेश का 80% से अधिक भाग वन आवरण के अंतर्गत आता है। यहाँ की 12% से अधिक वनाच्छादित क्षेत्र इस राज्य के रक्षित क्षेत्र के नेटवर्क में है। देखिए ज्योग्राफी के प्रश्न जैसे आते हैं, अगर वो इंडियन ज्योग्राफी है तो आपको भारत का मैप बिल्कुल आपके दिमाग में चलना चाहिए, और वर्ल्ड ज्योग्राफी में वर्ल्ड का। सोमपेन जनजाति बताइए कहाँ पर पाई जाती है? सोमपेन जनजाति ना तो नीलगिरी की पहाड़ियों में है ये, और ना स्पीति वैली में है ये, लक्षद्वीप समूह में भी नहीं है। अगर इसकी जगह अंडमान आता, अंडमान में भी अगर नॉर्थ अंडमान आता उसमें भी नहीं है, मिडिल अंडमान आता उसमें भी नहीं है, साउथ अंडमान आता उसमें भी नहीं है, और लिटिल अंडमान आता तो उसमें भी नहीं है, क्योंकि ये तो निकोबार द्वीप समूह की है। तो देखिए सोमपेन जो है भारत के निकोबार द्वीप समूह के बड़े निकोबार द्वीप पर पाई जाने वाली एक जनजाति है जो ऑस्ट्रो एशियाई निकोबारी शाखा की सदस्य है। सोमपेन लोग सोमपेन भाषा बोलने वाले शिकारी फार्मर हैं, ठीक है। अब देखिए अनुमान है कि इनकी जनसंख्या 400 से कम है और इसलिए इनकी ये जो भाषा है ना सोमपेन, संकटग्रस्त भाषा मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। काली मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त है। काली मिट्टी में जैव तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। कपास की खेती के लिए तो उपयुक्त है, रेगुर सॉइल इसको बोलते हैं। जैव तत्व इसमें कहाँ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं? जैव तत्व इसमें ना कैल्शियम है, ना फास्फोरस है, ना चूने का पत्थर है। तो काली मिट्टी में तीव्र जल धारण की क्षमता होती है। काली मिट्टी कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। काली मिट्टी में लोहा, चूना, कैल्शियम, पोटास आदि जो है वो पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। एल्युमिनिया की इसमें पर्याप्त मात्रा, मैग्नीशियम कार्बोनेट की इसमें प्रचुरता होती है। इसमें नाइट्रोजन की कमी, फास्फोरस की कमी, जैव पदार्थ जैसे ह्यूमस, इन सब की कमी होती है। इस स्टेटमेंट को रखकर बहुत प्रश्न बनाए गए हैं और आगे भी बनाए जाएंगे। लावा मिट्टियाँ कहाँ पाई जाती हैं बताइए? लावा मिट्टी इनमें से कहाँ पाई जाएगी? मालवा के पठार में।
तो देखिए, पश्चिमी भारत की काली मिट्टी का निर्माण जो है लावा से हुआ है, इसलिए इसे लावा मिट्टी भी कहते हैं। मालवा का पठार इसी दक्कन ट्रैप की काली मिट्टी के अंतर्गत आता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन लेटेराइट मिट्टियों के लिए सही नहीं है? कौन सा स्टेटमेंट लेटेराइट मिट्टी के लिए सही नहीं है? लेटेराइट मिट्टी आर्द्र अपक्षालित प्रदेशों में पाई जाती है। लेटेराइट मिट्टी बहुत ही अपक्षालित मिट्टियां हैं, इनकी उर्वरता कम है, इनमें चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। लेटेराइट मिट्टी में काजू, टेपिकोया इनकी जो है प्रचुरता होती है, लाल रंग की होती है। ये महाराष्ट्र, गोवा में खूब है। चूने का पत्थर कहाँ प्रचुर मात्रा में? चूने का पत्थर अगर इसमें होता, चूना प्रचुर मात्रा में होता तो इसकी उर्वरता शक्ति कम होती, अधिक होती। तो लेटेराइट मिट्टी में नाइट्रोजन, फॉस्फोरिक अम्ल, पोटास, चूना और कार्बनिक तत्वों की कमी पाई जाती है। ठीक उसी तरह जो काली मिट्टी का हाल है। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त है? देखिए, चाय बागानों के लिए पर्याप्त जल निकासी वाली मिट्टी होनी चाहिए। पर्याप्त जल निकासी कहाँ मिलेगी? पहाड़ी ढलान पर मिलेगी। अम्लीय मिट्टी इसके लिए चाहिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो चाय बागानों के लिए गहरी, अम्लीय और अच्छे जल निकासी वाली मिट्टी की आवश्यकता होती है। जल निकासी की पर्याप्त सुविधा के कारण ही इन बागानों को पर्वतीय ढलानों पर लगाया जाता है। मतलब बारिश भी चाहिए और पानी रुकना नहीं चाहिए। कालाहारी डेजर्ट निम्नलिखित में से अवस्थित है। ये जो अफ्रीका का नीचे वाला पार्ट है ना, यहाँ है कालाहारी मरुस्थल। यहाँ आते हैं बोत्सवाना, नामीबिया और ये नीचे है दक्षिण अफ्रीका। तो बोत्सवाना, नामीबिया, जायरे जाम्बिया को हटा दो तो एक और दो कहीं होना चाहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। तो देखिए, कालाहारी डेजर्ट जो है दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका में विस्तारित है। इस क्षेत्र में बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका के भाग सम्मिलित हैं। निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है? शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल इनमें है कालाहारी तो उष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है। पेंटागोनिया मरुस्थल शीतोष्ण कटिबंधीय है। तो शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल जो होते हैं उनकी पहचान है कि 30 डिग्री से 60 डिग्री अक्षांश के मध्य पाए जाते हैं वो। इनमें पेंटागोनिया शीतोष्ण कटिबंधीय, गोबी शीतोष्ण कटिबंधीय, अपना लद्दाख शीतोष्ण कटिबंधीय है। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? केवल एक ही सही सुमेलित है। कैंपास के सामने उत्तरी ब्राज़ील लिखा है, लानोस के सामने वेनेजुएला, पंपास के सामने चिली, सेल्वास के सामने लिखा है दक्षिणी ब्राज़ील। सेल्वास दक्षिणी ब्राज़ील में नहीं पाए जाते, पंपास तो अर्जेंटीना में पाए जाते हैं ना। लानोज वेनेजुएला करेक्ट है, कैंपास है दक्षिण पूर्वी ब्राज़ील, उत्तरी ब्राज़ील नहीं है, गलत है पहला वाला भी स्टेटमेंट। तो देखिए लानोज का जो विस्तार है वो वेनेजुएला में, इसलिए करेक्ट हो जाता है बी वाला स्टेटमेंट। कैंपास का विस्तार है दक्षिण पूर्वी ब्राज़ील में, थंबनेल पर पूछा है। पंपास या पैम्पास पाए जाते हैं अर्जेंटीना में और सेल्वास हैं अमेजन बेसिन में विस्तृत।
ये पूछ लिए जाते हैं। घास के मैदान, शीतोष्ण और उष्ण। शैतान का गोल्फ कोर्स के नाम से जाने जाने वाली प्रसिद्ध घाटी मृत्यु की घाटी कहाँ स्थित है बताइए? यूएसए में, चिली में, साइबेरिया में या अफगानिस्तान में? तो ये है यूएसए में, डेथ वैली याद रखना। तो देखिए शैतान का गोल्फ कोर्स नाम से प्रसिद्ध मृत्यु की घाटी यूएसए में मोजावे रेगिस्तान में डेथ वैली नेशनल पार्क में स्थित है, ठीक है, मोजाम्बे। तो ये भारत और अधिकतर विश्व के भूगोल से रिलेटेड पंद्रह इंपॉर्टेंट प्रश्न, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर एक सौ सत्तर तक पहुँच सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। धन्यवाद।